हेलो दोस्तों, welcome to Studyuniverse Madhya Pradesh daily current affair में आपका स्वागत है। आज है 2 मई 2019 और यह हमारी 143वीं क्लास है। 12 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके लिए लेकर आए हैं जो आपके एग्जाम और आपके नॉलेज की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट हैं। इन क्वेश्चंस को आप नोट कर लें क्योंकि ये आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। साथ ही क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी हम आपको बताते हैं, तो वो भी आपको याद रखने हैं। दोस्तों, अगर आपको MpGK और करंट अफेयर से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम जाती है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं, हम आपके आंसर ज़रूर करेंगे। आइकॉन में एक क्वेश्चन दिया गया है जो प्रीवियस डे का है, इसका आंसर आप टिक करके दे सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, हाल ही में किसे डिफेंस साइबर एजेंसी का प्रमुख बनाया गया है? जिसका सही ऑप्शन है मोहित गुप्ता। हाल ही में मोहित गुप्ता को डिफेंस साइबर एजेंसी का प्रमुख बनाया गया है। दोस्तों, ये रिटायर्ड एडमिरल हैं। देश की मिलिट्री डिफेंस सिस्टम को साइबर अटैक से सुरक्षित रखने के लिए डिफेंस साइबर एजेंसी जून से अपना कार्य शुरू करेगी। ये एजेंसी विदेशी साइबर अटैक के खतरे से निपटेगी। दोस्तों, डीसीए का हेडक्वार्टर दिल्ली में बनाया जाएगा। तो इतना आपको डिफेंस साइबर एजेंसी के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में जापान के नए सम्राट कौन बने हैं? तो इसका सही ऑप्शन है नारुहितो। हाल ही में नारुहितो जापान के नए सम्राट बने हैं। अकिहितो जो जापान के पुराने सम्राट हैं, हाल ही में इन्होंने गद्दी छोड़ी है। 200 साल के इतिहास में राजगद्दी छोड़ने वाले पहले राजा हैं अकिहितो। दोस्तों, अब बात आई है जापान की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। दोस्तों, मैप में ये जगह है जापान को दर्शाती है। जापान की राजधानी है टोक्यो, करेंसी है येन और जापान के प्रधानमंत्री हैं शिंजो अबे। तो दोस्तों, इतना आपको जापान के बारे में याद रखना है। Next question, Stockholm peace report 2019 अनुसार दुनिया का सैन्य खर्च कितना हुआ है? जिसका सही ऑप्शन है 126 लाख करोड़ रुपए। 126 लाख करोड़ रुपए दुनिया का सैन्य खर्चा हो गया है। पिछले साल से 2019 में रक्षा बजट में 2.6% की वृद्धि हुई है। इस मामले में यूएसए सबसे आगे है। वहीं 9 साल में सबसे ज़्यादा 83% सैन्य खर्च चीन कर चुका है। चीन दूसरे नंबर पर है। अगर वहीं भारत की बात करें तो भारत रक्षा पर 4.8 लाख करोड़ रुपए खर्च करता है, जो पूरे बजट का एक चौथाई है। तो दोस्तों, इतना आपको स्टॉकहोम पीस रिपोर्ट के बारे में याद रखना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में आईपीएल 2019 में दूसरी विकेट हैट्रिक किसने ली है? तो इसका सही ऑप्शन है श्रेयस गोपाल। हाल ही में श्रेयस गोपाल ने दूसरी हैट्रिक ली है। हाल ही में राजस्थान रॉयल्स और आरसीबी के बीच मैच हुआ था, जिसमें श्रेयस ने दूसरी हैट्रिक ली है। पहली हैट्रिक सैम करन ने ली है 2019 आईपीएल में। दोस्तों, अब बात आई है आईपीएल की, तो आपको इसके बारे में बता दें, आईपीएल का full form Indian Premier League होता है। इसका पहला संस्करण 2008 में खेला गया था। कुल आठ टीमें हैं। लसित मलिंगा ने सबसे ज़्यादा विकेट लिए हैं आईपीएल में। दोस्तों, मुंबई और चेन्नई ऐसी दो टीमें हैं जो तीन-तीन बार आईपीएल का खिताब जीत चुकी हैं। आपको बता दें, महेंद्र सिंह धोनी आईपीएल में 100 मैच जीतने वाले पहले कप्तान हैं। तो दोस्तों, इतना आपको आईपीएल 2019 के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में कब अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है एक मई। हाल ही में एक मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस मनाया गया है। इसे मई दिवस के रूप में भी जाना जाता है। यह दिवस अंतर्राष्ट्रीय श्रम संघों को बढ़ावा देने और प्रोत्साहन करने मनाया जाता है। दोस्तों, 2019 में इसकी थीम थी सबके लिए स्थायी पेंशन, सामाजिक पार्टनर्स की भूमिका। तो दोस्तों, इतना आपको अंतर्राष्ट्रीय श्रमिक दिवस के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किसे अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित किया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है मसूद अजहर। हाल ही में मसूद अजहर को अंतर्राष्ट्रीय आतंकवादी घोषित किया गया है। मसूद पठानकोट और पुलवामा जैसे हमलों का आरोपी है। इसे कंधार में प्लेन हाईजैक मामले में छोड़ा गया था। ये जैश ए मोहम्मद आतंकी संगठन का खुफिया हेड है। दोस्तों, संयुक्त राष्ट्र ने इसे हाल ही में आतंकवादी घोषित किया है। तो दोस्तों, इतना आपको मसूद अजहर के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस देश ने Mount Everest cleaning campaign launch किया है? तो इसका सही ऑप्शन है नेपाल। हाल ही में नेपाल ने Mount Everest cleaning campaign launch किया है। दोस्तों, इसका उद्देश्य माउंट एवरेस्ट पर फैले कचरे को वापस लाना है। दस हज़ार किलोग्राम कचरा वापस लाया जाएगा। पाँच जून को पर्यावरण दिवस पर इस कचरे का प्रदर्शन काठमांडू में किया जाएगा। दोस्तों, अब बात आई है नेपाल की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में ये जगह नेपाल को दर्शाती है। नेपाल की राजधानी है काठमांडू और नेपाल की करेंसी है नेपाली रुपया। नेपाल के राष्ट्रपति हैं विद्या देवी भंडारी और नेपाल के प्रधानमंत्री हैं खड़ग प्रसाद ओली। तो दोस्तों, इतना आपको नेपाल के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में किस जिले में वॉलीबॉल शिविर लगाया गया है? तो इसका सही ऑप्शन है छिंदवाड़ा। हाल ही में छिंदवाड़ा में वॉलीबॉल शिविर लगाया गया है। इस शिविर में 80 बच्चों ने पंजीयन कराया है।
दोस्तों, अब बात आई है छिंदवाड़ा की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट छिंदवाड़ा के बारे में बता दें। क्षेत्रफल की दृष्टि से Madhya Pradesh का सबसे बड़ा जिला है छिंदवाड़ा। देश का पहला मसाला पार्क यहीं स्थापित किया गया है। पेंच राष्ट्रीय उद्यान भी छिंदवाड़ा में ही स्थित है। दोस्तों, बदला भोई आदिवासी संग्रहालय यहीं पर बनाया गया है। पातालकोट भी यहीं पर मौजूद है। छिंदवाड़ा में लिलाही और तामिया जलप्रपात स्थित है। आपको बता दें, कान, पेंच घाटी और परासिया ये प्रमुख कोयला क्षेत्र हैं छिंदवाड़ा में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बीसीसीआई द्वारा प्रशिक्षण शिविर कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो इसका सही ऑप्शन है ग्वालियर। ग्वालियर में बीसीसीआई द्वारा प्रशिक्षण शिविर आयोजित किया जा रहा है। शहर की एटीएम यूनिवर्सिटी में इस प्रशिक्षण में खेल से जुड़ी जानकारी और शरीर से जुड़ी जानकारियों के बारे में बताया जाएगा। पिछली बार विजय ट्रॉफी भी इसी यूनिवर्सिटी में हुई थी, तभी प्रशिक्षण के लिए कुछ खिलाड़ियों को चुना गया था। दोस्तों, अब बात आई है बीसीसीआई की, तो आपको इसके बारे में बता दें। बीसीसीआई का फुल फॉर्म भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड होता है। इसकी स्थापना 1928 में की गई थी। बीसीसीआई का हेडक्वार्टर मुंबई में है और हेड हैं विनोद राय। तो दोस्तों, इतना आपको बीसीसीआई के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में हजरत बाबा मकबूल शाह की दरगाह पर उर्स महोत्सव का आयोजन किया गया है। ये किस शहर में स्थित है? तो इसका सही ऑप्शन है शहडोल। ये शहडोल शहर में स्थित है। दोस्तों, आपको बता दें, यह उर्स तीन दिन तक चलेगा। इस वर्ष यह छत्तीसवां उर्स का आयोजन किया जा रहा है। दोस्तों, अब बात आई है शहडोल जिले की, तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट शहडोल के बारे में बता दें। शहडोल दो शब्दों का मिश्रण है, जिसका अर्थ होता है हजारों तालाब। दोस्तों, खनिज संपदा कोयले का भरपूर भंडारण सोहागपुर में स्थित है और सोहागपुर एशिया की सबसे बृहद कोयला भंडार क्षेत्र है। Madhya Pradesh का एकमात्र जिला है जहां यूरेनियम प्राप्त होता है। दोस्तों, आपको बता दें, देवलोन में सोन नदी पर बाणसागर अंतर्राज्यीय परियोजना बनाई जा रही है। अमरकंटक ताप विद्युत केंद्र भी यहीं पर स्थित है। पनपथा व सोन नदी अभ्यारण्य ही शहडोल में स्थित है और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान भी शहडोल में ही बनाया गया है। तो दोस्तों, इतना आपको शहडोल जिले के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जिले में मतदान की जानकारी देने हर करे प्रणाली अपनाई गई है? तो इसका सही ऑप्शन है मुरैना। मुरैना में जानकारी देने हर करे प्रणाली अपनाई गई है। दोस्तों, मुरैना में कुछ गांव ऐसे हैं जहां मोबाइल आज भी काम नहीं करता है। 12 मई को मतदान होना है, तो पोलिंग बूथ से जुड़ी जानकारी देने के लिए यह प्रणाली अपनाई गई है।
दोस्तों, अब बात करते हैं हर करे प्रणाली है क्या इसके बारे में। तो ये एक प्रकार का रनर है। जरूरी संदेश लेकर एक रनर जो गांव का कोटवार या चौकीदार होगा वो सबसे ऊंची पहाड़ी पर दौड़ लगाएगा, यह जहां मोबाइल नेटवर्क आते हैं। कुछ जगह चिन्हित की गई हैं मोबाइल नेटवर्क के लिए, तो वहां से ये जरूरी जानकारी केंद्र तक पहुंचाएगा। तो आपको याद रखना है ये मुरैना में की गई है, तो आपको मुरैना के बारे में इम्पोर्टेंट फैक्ट बता दें। मुरैना में मोरों की बहुत मात्रा है, इसलिए इसका नाम मुरैना पड़ा है। दोस्तों, नागाजी का मेला यहीं पर लगता है। बामनौर में औद्योगिक केंद्र और कोलारस में चीनी मिल स्थित है। स्वतंत्रता सेनानी रामप्रसाद बिस्मिल की स्मृति में देश का पहला शहीद मंदिर मुरैना में ही बनाया गया है। दोस्तों, लिखीराज गुफाएं मुरैना में ही स्थित हैं और चंबल राष्ट्रीय उद्यान, घड़ियाल अभ्यारण्य ये भी मुरैना में ही स्थित हैं। तो दोस्तों, इतना आपको मुरैना के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में इंदौर की रुचि सोया ऑयल कंपनी को किसने खरीदा है? तो इसका सही ऑप्शन है पतंजलि आयुर्वेद। हाल ही में पतंजलि ने इंदौर की रुचि सोया ऑयल कंपनी को खरीदा है। पतंजलि ने रुचि को 4325 करोड़ रुपए में खरीदा है। तो दोस्तों, ये था हमारा आज का डेली करंट अफेयर। आप हमारे चैनल Studyuniverse को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। दोस्तों, आपको बता दें हमारी madhyapradesh की 30 इंपॉर्टेंट क्वेश्चन से रिलेटेड सीरीज का तीसरा पार्ट आ चुका है, इसे आप देखें, ये बहुत इंटरेस्टिंग पार्ट है। इस डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया गया है और वीडियो के एंड में दो पार्ट में दिया गया है, तो आपको ये वीडियो देखना चाहिए। तो आज के लिए बस इतना ही, नमस्कार।